जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, आज के ये वीडियो क्लास ट्वेल्व बोर्ड एग्जाम की तैयारी करने वाले हर एक स्टूडेंट के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि दोस्तों आज की वीडियो में हम क्लास ट्वेल्व के history के टॉप ऐसे चालीस महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चन करेंगे, जो कि आपके class twelve final board exam के लिए काफ़ी ज़्यादा वीवीआई होने वाले। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे मेरे एक ही रिक्वेस्ट है, यदि आप भी क्लास ट्वेल्व का फाइनल बोर्ड एग्जाम में अच्छे नंबर लाना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि दोस्तों ये जो क्वेश्चन बताया जा रहा है ये सभी क्वेश्चन जो पिछले बार जो जैक के द्वारा मॉडल सेट आया था उसका set 3 है। दोस्तों मैं set 3 आपको इसलिए करा रहा हूँ क्योंकि दोस्तों आपका इस बार जो क्लास ट्वेल्व का बोर्ड एग्जाम होगा उसमें आपका चालीस नंबर का आपका ऑब्जेक्टिव और चालीस नंबर का आपका सब्जेक्टिव होने वाला है। और दोस्तों पिछले बार जो जैक का एग्जाम हुआ था बोर्ड एग्जाम, उसमें भी दोस्तों इसी टाइप से क्वेश्चन पूछा गया, चालीस नंबर ऑब्जेक्टिव और चालीस नंबर सब्जेक्टिव। तो यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, ठीक है, इस वीडियो से डायरेक्ट आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे बोर्ड एग्जाम में। तो दोस्तों यदि आप set 1 और set 2 का कंप्लीट सोल्यूशन नहीं देखे तो प्लीज़ आप इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे दिया है लिंक, तो वहाँ से आप जाकर देख लीजिए। दोस्तों यदि आप पांचों सेट जो जैक के द्वारा मॉडल सेट जारी किया गया उसको और इस बार जो जैक के द्वारा मॉडल सेट जारी किया गया उसको आप पूरी अच्छी तरीके से पढ़ लेते हैं तो आपका चालीस नंबर में एक भी नंबर कटने की संभावना नहीं, ठीक है। तो इसलिए आपको वीडियो को ध्यानपूर्वक देखना है और हर एक क्वेश्चन को अच्छी तरह से याद कर लेना है। पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा फ्रेंड कि हड़प्पा की खोज किसने किया था। काफी ज़्यादा आसान क्वेश्चन है, ये जो हड़प्पा है इसकी खोज किसके द्वारा किया गया, तो दोस्तों ये जो हड़प्पा है इसकी खोज दयाराम साहनी के द्वारा किया गया था, ठीक है। तो ऑप्शन बी राइट आंसर होगा दयाराम साहनी। कब किया गया फ्रेंड तो हड़प्पा का खोज, तो उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में दोस्तों ये हड़प्पा का खोज किया गया था, ठीक है। या किसके द्वारा, तो दयाराम साहनी। कौन सा नदी के किनारे स्थित है फ्रेंड, तो ये जो हड़प्पा है वो रावी नदी के किनारे स्थित है, ठीक है। और कहाँ पर है, तो पाकिस्तान के मोंटगोमरी जिला में। नेक्स्ट टू में दिया गया फ्रेंड्स कि तौलने की इकाई के रूप में सिंधुवासी किस अंक या गुना का व्यवहार करते थे। आने को ये सिंधु घाटी सभ्यता के जो लोग होते थे वो तौलने के लिए कौन सा अंक का प्रयोग करते थे, तो सोलह का प्रयोग जो दोस्तों वो सबसे ज़्यादा किया जाता था। तो ऑप्शन डी राइट आंसर सोलह। दोस्तों यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन बताए रहे ये सभी क्वेश्चन आपके क्लास ट्वेल्व फाइनल बोर्ड या फिर काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाले, तो प्लीज़ आप इन सभी क्वेश्चन को अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन थ्री में दिया गया कि हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता थी, तो दोस्तों ये जो हड़प्पा सभ्यता है वो एक कांस्य युगीन सभ्यता है। तो ऑप्शन सी राइट आंसर होगा कांस्य युगीन सभ्यता, ठीक है। इसकी खोज किसने किया, तो मैंने आपको पहले ही बताया दयाराम साहनी के द्वारा उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में हड़प्पा सभ्यता का खोज किया गया था। नेक्स्ट फोर में दिया गया कि हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है। आने को ये जो हड़प्पा है वो कौन सा नदी के किनारे स्थित है, तो दोस्तों ये जो हड़प्पा है वो रावी नदी के किनारे स्थित है। यानी ऑप्शन सी राइट आंसर होगा रावी नदी के किनारे, ठीक है। इसकी खोज कब हुई थी, उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में। किसने किया, तो दयाराम साहनी। नेक्स्ट फाइव में दिया गया कि सिंधु घाटी सभ्यता में विशाल स्नानागार के अवशेष कहाँ मिले थे। आने को सिंधु घाटी सभ्यता में जो विशाल स्नानागार का अवशेष मिला था वो कौन सा स्थल से मिला था, तो दोस्तों विशाल स्नानागार का जो अवशेष मिला था वो मोहनजोदड़ो से मिला था, ठीक है। तो ऑप्शन सी राइट आंसर होगा मोहनजोदड़ो, यानी ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। दोस्तों आपसे कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो स्नानागार का अवशेष मिला था इसकी लंबाई चौड़ाई कितनी थी, तो दोस्तों ये स्नानागार था इसकी जो लंबाई थी वो ग्यारह पॉइंट अठासी मीटर ये लंबा था। चौड़ाई की बात करें तो ये टोटल जो चौड़ा था फ्रेंड वो सात पॉइंट जीरो थ्री मीटर इसकी कुल चौड़ाई थी। और वही गहराई की बात करें तो two point four three metre इसकी गहराई थी, ठीक है। तो आपको इसको एक बार ध्यानपूर्वक अच्छी तरीके से पढ़ लेना है।
नेक्स्ट सिक्स में दिया गया कि सिंधु घाटी सभ्यता में सबसे विशाल नगर कौन सा था? यानी सिंधु घाटी सभ्यता में जो है वो सबसे विशाल नगर यहाँ पे पूछा जा रहा है। तो सबसे विशाल नगर जो फ्रेंड वो मोहनजोदड़ो था। तो ऑप्शन यहाँ पे बी राइट आंसर होगा मोहनजोदड़ो। दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज कर जाते हैं। दोस्तों सिंधु घाटी में सबसे बड़ा आपसे अगर नगर पूछेगा, सबसे विशाल नगर, तब मोहनजोदड़ो होगा, लेकिन सबसे बड़ा अगर स्थल पूछेगा, सबसे बड़ा स्थान पूछेगा तो राखीगढ़ी होगा, ठीक है। और ये मोहनजोदड़ो का जो खोज है फ्रेंड वो राखल दास बनर्जी के द्वारा किया गया था। कब किया गया फ्रेंड? तो उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवन में दे कि कोलकाता में स्थित एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किस वर्ष हुई? आने को जो कोलकाता में स्थित एशियाटिक सोसाइटी है इसकी स्थापना कब हुई थी? तो सत्रह सौ चौरासी में इसी इसकी स्थापना हुई थी, यानी ऑप्शन सी राइट आंसर होगा सत्रह सौ चौरासी। दोस्तों ये जो एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना जो वो पंद्रह जनवरी सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में हुआ था। कब? तो पंद्रह जनवरी सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में। किसके नेतृत्व में हुआ था? तो विलियम जोन्स के काल काल में हुआ था इसकी स्थापना, ठीक है, विलियम जोन्स। नेक्स्ट क्वेश्चन एट में फ्रेंड यहाँ से आपका एक क्वेश्चन जरूर रहेगा आपके बोर्ड एग्जाम में कि सिंधु सभ्यता की उत्तरी सीमा क्या थी। आपसे यहाँ पे उत्तरी पूछा जाए, कभी पूर्वी पूछ देगा, कभी पश्चिमी पूछ देगा, तो आपको एक बार ध्यान से यहाँ पढ़ लेना है। तो ये सिंधु घाटी सभ्यता का जो उत्तरी सीमा है वो मांदा है, ठीक है। तो ऑप्शन सी राइट आंसर होगा मांदा। हम लोग चलिए सभी जान लेते हैं कि कौन सा सीमा इसका क्या क्या है। तो दोस्तों उत्तरी सीमा आपसे पूछेगा तो मांदा हो जाएगा। कौन सा नदी के किनारे स्थित है? तो चिनाब नदी के किनारे। कहाँ पर स्थित है? तो जम्मू कश्मीर, ठीक है। वहीं इसका दक्षिणतम हिस्सा की बात करें तो दक्षिणतम जो इसका हिस्सा है वो दायमाबाद है। कहाँ पर स्थित है फ्रेंड? तो महाराष्ट्र में। वो कौन सा नदी के किनारे? तो गोदावरी नदी। और वहीं पूर्वी बिंदु की बात करें तो पूर्वी पूर्वी बिंदु जो है वो आलमगीरपुर है। कहाँ पर है? तो यूपी में। कौन सा नदी? तो हिंडन नदी के किनारे। वहीं इसका जो पश्चिमतम बिंदु फ्रेंड वो सुत काके डोर है, ठीक है। कौन सा नदी? तो दसमक नदी के किनारे। तो आपको इस, इसको एक बार ध्यानपूर्वक याद कर लेना है। नेक्स्ट नाइन में दिया कि सिंधु घाटी सिंधु घाटी के लोग भोजन को मीठा बनाने के लिए किसका प्रयोग करते थे? आने को ये सिंधु घाटी सभ्यता के जो लोग हैं वो उस समय भोजन को मीठा बनाने के लिए इनमें से किसका प्रयोग किया जाता था? तो शहद का। यानी ऑप्शन सी राइट आंसर होगा शहद। नेक्स्ट दिया गया टेन में कि हड़प्पाई लोग नीला लाजवर्त मणि कहाँ से प्राप्त करते थे? यानी दोस्तों ये जो हड़प्पा सभ्यता के जो लोग हैं वो नीला लाजवर्त जो है वो कहाँ से प्राप्त करते थे? तो सोतुरगुई। यानी ऑप्शन ये राइट आंसर होगा सोतुरगुई। ये जो सोतुरगुई फ्रेंड ये कहाँ पर स्थित है? तो अफगानिस्तान में, ठीक है। नेक्स्ट इलेवन में दिया गया कि हड़प्पा सभ्यता के लोग सोना कच्चा माल के रूप में कहाँ से प्राप्त करते थे? यानी ये सिंधु घाटी सभ्यता के लोग जो फ्रेंड वो सोना का आयात निर्यात जो है कहाँ से करते थे? तो दक्षिण भारत। यानी ऑप्शन बी राइट आंसर दक्षिण भारत है, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहे फ्रेंड कि अठारह सौ अड़तीस ईस्वी में ब्राह्मणी लिपि को पढ़ने में सर्वप्रथम सफलता किसने हासिल किया, किसने प्राप्त हुआ? तो दोस्तों सबसे पहले जो ब्राह्मणी लिपि को पढ़ने का जो श्रेय है वो जेम्स प्रिंसेप ने हासिल किया था, ठीक है। तो ऑप्शन ये राइट आंसर होगा जेम्स प्रिंसेप। दोस्तों ये जो ब्राह्मणी लिपि है दोस्तों वो बाएं से दाएं ओर लिखा जाता था। तो आपसे क्वेश्चन में पूछा गया कि ब्राह्मणी लिपि है जो वो किस ओर लिखा जाता था? तो हमेशा बाएं से दाएं ओर लिखा जाता था, ठीक है। और अशोक के सर्वाधिक अभिलेखों का जो प्रयोग है, प्रयास है फ्रेंड, वो अशोक के द्वारा ब्राह्मणी लिपि लिखने का प्रयास किया गया था।
नेक्स्ट थर्टी में देखें कि मौर्य काल में किस लिपि का प्रयोग सर्वाधिक हुआ। आने पर ये मौर्य काल में जो है वो इनमें से कौन सा लिपि का प्रयोग सबसे अधिक हुआ था, तो ब्राह्मी लिपि का, ठीक है। आने ऑप्शन डी राइट आंसर का ब्राह्मी लिपि। और ये जो अरामाइक लिपि है दोस्तों, ये अरामाइक लिपि जो फ्रेंड वो ग्रीक एवं यूनानी लिपि के द्वारा जो फ्रेंड वो प्रयोग किया जाता है, ठीक है। जबकि ये जो खरोष्ठी लिपि है इसका प्रयोग जो है वो पश्चिमोत्तर भारत में किया गया था। नेक्स्ट फोर्टीन में दिया गया कि अशोक की कलिंग विजय का उल्लेख किस शिलालेख में मिलता है ना, वो बताना ये जो अशोक की कला के लिए जो कलिंग विजय का जो उल्लेख है वो कौन सा शिलालेख में मिलता है, तो तेरहवीं शिलालेख, यानी ऑप्शन सी राइट आंसर होगा तेरहवीं शिलालेख। दोस्तों ये आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि चौदहवीं शिलालेख में किसके बारे में जानकारी मिलती, तो चौदहवीं जो शिलालेख में दोस्तों वो धर्म के तत्वों का प्रकाशन पर बल दिया गया। वहीं बारहवीं शिलालेख में बात करें तो बारहवीं शिलालेख में जो है वो धार्मिक सहिष्णुता पर जोर दिया गया। और चौदहवीं शिलालेख में जो है वो तेरह शिलालेखों का जो है वो पूरा पुनरावलों पर बल दिया गया, ठीक है, इसके बारे में बताया गया है। नेक्स्ट फिफ्टीन में दिए कि हाथी गुफा अभिलेख किससे संबंधित है, ना वो ये हाथी गुफा अभिलेख है वो किससे संबंधित है, तो दोस्तों ये हाथी गुफा लेख जो है वो खारवेल से संबंधित है, आने ऑप्शन डी राइट होगा खारवेल। दोस्तों ये जो अभिलेख है फ्रेंड यह उड़ीसा के उदयगिरी में है, ठीक है। ये जो खारवेल कहाँ पर है, तो उड़ीसा के उदयगिरी में है, जिसे कलिंग राजा खारवेल ने उत्खनन किया था। इसको किसने उत्खनन करा था, तो कलिंग के राजा ने करवाया था, ठीक है। नेक्स्ट डे सिक्सटी में जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए कि राजगीर कितने पहाड़ियों से घिरा हुआ था, यानी ये राजगीर है वो कितने पहाड़ों से घिरा हुआ था, तो टोटल पांच पहाड़ों से ये जो राजगीर है दोस्तों वो घिरा हुआ था, ठीक है। कौन कौन पहाड़ी से घिरा हुआ है, तो विपुलगिरी, रत्नागिरी, उदयनगिरी, सोनगिरी एवं वैभारगिरी, ये पांचों पहाड़ियों से फ्रेंड वो राजगीर घिरा हुआ था, ठीक है। तो ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन बी पाँच। नेक्स्ट में सेवेंटी में है कि पाटलिपुत्र की स्थापना किसने की, तो दोस्तों ये पाटलिपुत्र है पटना का पुराना नाम है, इसकी स्थापना जो फ्रेंड वो उदयन के द्वारा किया गया था, ठीक है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर होगा उदयन। यह हर्यक वंश के शासक थे। उदयन जो फ्रेंड वो कौन सा वंश के शासक थे, तो हर्यक वंश के। नेक्स्ट क्या बोल रहा है कि इंडिका के रचयिता कौन थे, काफी ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ये इंडिका है इसके रचयिता कौन है, तो दोस्तों इंडिका जो है वो मेगास्थनीज के द्वारा लिखा गया था, ठीक है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा मेगास्थनीज। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि सारनाथ का स्तंभ किसने बनाया, आना आपको ये सारनाथ का स्तंभ है वो किसके द्वारा बना, बनाया गया था, तो दोस्तों ये सारनाथ का जो स्तंभ है फ्रेंड वो यूपी में है। कहाँ पर स्थित है फ्रेंड, तो यूपी में। इसे कब बनाया गया, तो दो सौ पचास ईसा पूर्व जो है वो सम्राट अशोक के द्वारा बनाया गया, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड ऑप्शन ये, ऑप्शन ये अशोक मौर्य, ठीक है। और दोस्तों इसको अशोक के अभिलेख में ही दोस्तों देव प्रिय एवं प्रियदर्शी कहा गया है, ठीक है। और ये जो श्रीनगर की स्थापना जो फ्रेंड वो कोल्हन के अनुसार जो है वो अशोक ने किया था।
नेक्स्ट ट्वेंटी में दिया गया कि एक सौ सतासी ईसा पूर्व अंतिम मौर्य सम्राट बृहद्रथ का वध किसने किया था? तो दोस्तों बृहद्रथ के स्थापना अंत जो है वो पुष्यमित्र शुंग के द्वारा किया गया। आने option B right answer Pushyamitra Shunga. अगला क्वेश्चन ट्वेंटी वन में दिया है कि महात्मा बुद्ध का जन्म किस स्थान पर हुआ? काफी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, महात्मा बुद्ध का जन्म जो है वो लुम्बिनी में हुआ है। ऑप्शन ये राइट आंसर होगा लुम्बिनी। लुम्बिनी कहाँ पर स्थित है? तो नेपाल में, ठीक है। नेक्स्ट ट्वेंटी टू में दिया है कि औरंगजेब की मृत्यु कब हुई थी? दोस्तों ये जो औरंगजेब है इसकी जो मृत्यु है वो सत्रह सौ सात ईस्वी में हुआ था। यानी ऑप्शन ये राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट ट्वेंटी थ्री में दिया है कि दीपवंश और महावंश ग्रंथ किस देश से संबंधित है? तो ये श्रीलंका से संबंधित है। यानी ऑप्शन डी राइट आंसर होगा श्रीलंका। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी फोर में दिया है कि महात्मा बुद्ध की शिक्षाएं किसमें संकलित है? तो दोस्तों महात्मा बुद्ध की जो शिक्षाएं हैं वो सूत पिटक में संकलित है। यानी ऑप्शन ये राइट आंसर सूत पिटक। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव में दिया गया कि अकबर की मृत्यु कब हुई? काफी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये अकबर है, इनकी मृत्यु कब हुई थी? तो दोस्तों ये जो अकबर है इसकी मृत्यु जो है वो सोलह सौ पाँच ईसा पूर्व हो गया था, ठीक है, सोलह सौ पाँच ईस्वी में। अन्य ऑप्शन डी राइट आंसर सोलह सौ पाँच ईस्वी में। दोस्तों अकबर का जो पूरा नाम है वो क्या था? तो अकबर का जो पूरा नाम है वो जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर था, ठीक है। तो आपसे क्वेश्चन में पूछा जा सकता है कि अकबर का पूरा नाम क्या था? तो जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर, ठीक है। ये अकबर के द्वारा फिर वो दीन ये इलाही दोस्तों पंद्रह सौ बहत्तर में एवं सोलह सुलह ये कुल नीति का जो अकबर से संबंधित है, ठीक है। ये आपसे क्वेश्चन पूछा कि दीन ये इलाही जो है वो अकबर के द्वारा जारी किया कब? तो पंद्रह सौ बेरासी में। किससे संबंधित है? तो अकबर से, ठीक है। इबादत खाना की स्थापना जो फ्रेंड वो अकबर के द्वारा पंद्रह सौ पचहत्तर ईस्वी में किया गया था। क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि इबादत खाना का स्थापना किसने किया? तो अकबर का पंद्रह सौ पचहत्तर ईस्वी में। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स में दिया कि महात्मा बुद्ध ने किस स्थान पर सबसे अधिक उपदेश दिए थे? दोस्तों ये महात्मा बुद्ध है, ये गांधी गौतम बुद्ध, ये सबसे अधिक जो है वो श्रावस्ती में अपने उपदेश दिए थे। यानी ऑप्शन सी राइट आंसर श्रावस्ती। दोस्तों ये कौशल की राज, राजधानी श्रावस्ती थी, ठीक है। आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि कौशल की राजधानी कहाँ थी? तो श्रावस्ती, ठीक है। सारनाथ में अपना पहला उपदेश दिए थे। आपसे अगर क्वेश्चन पूछा कि गौतम बुद्ध अपना पहला उपदेश कहाँ पर दिए थे? तो सारनाथ में, ठीक है। कहाँ? सारनाथ। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन में दिया कि अवध सूबा वर्तमान में किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों ये जो अवध सूबा है वो यूपी में स्थित है, ठीक है, उत्तर प्रदेश राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि अकबर के द्वारा जारी किया गया चांदी के सिक्के को क्या कहा जाता था? तो दोस्तों अकबर के द्वारा जो चांदी का सिक्का जारी किया था उसे रुपया कहा जाता था, ठीक है। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा रुपया। दोस्तों यहाँ पे मैं और भी आपको सिक्के के बारे में बता, बता दूँ तो स्वर्ण सिक्का को जो है वो मोहर के द्वारा, मोहर क्या है, ठीक है। तांबा का सिक्का जो है उसे दाम कहा जाता है। चांदी का सिक्का को जो दोस्तों वो रुपया कहा जाता है, ठीक है। और एक विशेष प्रकार का वहाँ पे चांदी का सिक्का होता था फ्रेंड, उसे क्या कहा जाता था? तो उसे जारी किया था किसने? तो शाहरुखी के द्वारा जारी किया था, ठीक है।
अगला क्वेश्चन ट्वेंटी एट में दिया गया कि अकबर के द्वारा जारी किया गया चांदी के सिक्के को क्या कहा जाता था? दोस्तों अकबर के द्वारा जो चांदी का सिक्का जारी किया था उसे रुपया कहा जाता था, ऑप्शन सी राइट आंसर रुपये। दोस्तों यहाँ पे अकबर के द्वारा और भी सिक्के जारी किया था उसको क्या क्या कहा जाता था? तो स्वर्ण सिक्का को जो है वो मोहर कहा जाता था, तांबा का सिक्का को जो है वो दाम कहा जाता था, चांदी का जो सिक्का था उसे रुपया कहा जाता था। और ये अकबर के द्वारा एक विशेष प्रकार की चांदी का सिक्का जारी किया गया फ्रेंड उसे क्या कहा जाता था? तो साहू रुखी भी के नाम से भी जाना जाता था, ठीक है। नेक्स्ट ट्वेंटी नाइन में देखिए कि आईन या अकबरी के किस भाग में मनसबदारी का प्रयोग किया गया है? यानी ये आईन या अकबरी जो पुस्तक है किसके द्वारा लिखा गया? तो अबुल फजल के द्वारा लिखा गया। इसके कौन सा भाग में जो है वो मनसबदारी का प्रयोग किया था? दोस्तों आईन अकबरी जो है वो टोटल पांच भागों में लिखा गया, ठीक है। तो दोस्तों ये जो मनसबदारी है उसका जो वर्णन है वो मंजिल या आबादी में मिलता है, यानी ऑप्शन ये राइट आंसर मंजिल ये आबादी। अगला क्वेश्चन थर्टी में दिया कि विजयनगर का अपने स्थापना से लेकर पतन तक किस राज्य के साथ संघर्ष चलता रहा? तो दोस्तों ये विजयनगर जो है इसकी स्थापना जो है वो तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में हरिहर और बुक्का दोनों के द्वारा किया गया, ठीक है। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि विजयनगर की स्थापना किसने किया? तो हरिहर और बुक्का कब? तेरह सौ छत्तीस में, ठीक है। दोस्तों विजयनगर साम्राज्य में टोटल चार वंशों ने शासन किया था। कौन कौन सा वंश? संगम वंश, सुलु वंश, तुलु वंश और अराविड वंश, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया कि विजयनगर में कौन सा शासन, कौन सा स्थल से जो फ्रेंड वो संघर्ष हमेशा चलता रहा? तो बहमनी राज्य से जो फ्रेंड वो हमेशा साम्राज्य जो युद्ध हमेशा होते रहता था। यानी ऑप्शन सी राइट आंसर होगा बहमनी राज्यों से। अगला थर्टी वन में दिया कि विजयनगर के किस शासक ने मुसलमानों को सेना में शामिल किया था? तो दोस्तों विजयनगर के की बात करें तो मुसलमानों को जो शामिल किया था वो देवराय द्वितीय के द्वारा शामिल किया था। यानी option D right answer Devaraya द्वितीय। दोस्तों ये जो देवराय द्वितीय है वो संगम वंश के प्रमुख शासक है, ठीक है। तो आपसे क्वेश्चन पूछा गया कि संगम वंश के प्रमुख शासक कौन थे? तो देवराय द्वितीय, ठीक है, जिन्होंने अपनी सैन्य व्यवस्था को जो है वो सुदृढ़ करने के लिए, यानी सैन्य व्यवस्था को अच्छी तरीके से चलाने के लिए दो हज़ार मुस्लिम सैनिकों को जो है अपनी सेना में शामिल किया था, ठीक है। कितने हज़ार सैनिक? तो दो हज़ार। नेक्स्ट क्वेश्चन दिए गए कि विजय का शहर किस साम्राज्य को कहा जाता है? काफी ज़्यादा आसान क्वेश्चन कि विजय का शहर यानी जीत का शहर, ठीक है। तो विजय का शहर जो फ्रेंड वो विजयनगर को कहा जाता है। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जीत का शहर रहेगा या फिर विजय का शहर, ठीक है, किसे कहा जाता है? तो विजयनगर को। इसकी स्थापना मैंने बताया कि तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में हरिहर और बुक्का के द्वारा किया गया था, ठीक है। अगला थर्टी थ्री में देखें कि विजयनगर की मातृदेवी किसे कहा जाता है ना? दोस्तों विजयनगर की जो मातृदेवी है वो किसे कहा गया है? तो पंपा देवी को जो फ्रेंड वो विजयनगर की मातृदेवी कहा गया है। यानी ऑप्शन ये राइट आंसर होगा पंपा देवी। नेक्स्ट थर्टी फोर में देखें कि बृहदेश्वर मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों ये जो बृहदेश्वर मंदिर है वो कहाँ पर स्थित है? तो ये जो मंदिर है फ्रेंड्स, तो ये जो मंदिर है फ्रेंड वो कहाँ पर स्थित है? तो तंजावुर, आने ऑप्शन ये राइट आंसर होगा तंजावुर, ठीक है। दोस्तों ये जो इस मंदिर की जो निर्माण है फ्रेंड वो चोल शासकों के द्वारा, चोल शासक के जो राजराय प्रथम है उनके द्वारा दोस्तों तमिलनाडु के तंजावुर में द्रविड़ शैली में किया गया था, ठीक है। इसे दोस्तों राज जयेश्वर मंदिर भी कहा जाता है। तो आपसे कोई जैसा राजेश्वर मंदिर की कहा जाता है तो ये बृहदेश्वर मंदिर को, ठीक है। यहाँ किसकी आराधना की जाती है? तो यहाँ पर शिव की आराधना किया जाता था, ठीक है। इस मंदिर में किसकी पूजा की जाती? तो शिव भगवान की। नेक्स्ट ट्वेंटी फाइव में दिया कि अकबर का शासनकाल क्या था, यानी वो ये अकबर है, इसका शासनकाल कब से कब तक रहा? तो दोस्तों अकबर का जो शासनकाल वो पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी से लेकर के सोलह सौ पाँच ईस्वी तक जो है वो अकबर का शासनकाल रहा था, ठीक है। तो ऑप्शन यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स पंद्रह सौ छप्पन से सोलह सौ पाँच, यानी ऑप्शन ये राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे अकबर से पूछा गया, अकबर का कार्यकाल तो मैंने आपको बता दिया, लेकिन जहांगीर का कार्यकाल पूछेगा तो सोलह सौ पाँच ईस्वी से लेकर फ्रेंड सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी तक जो है वो जहांगीर का कार्यकाल रहा, ठीक है। उसके बाद शाहजहां का कार्यकाल जो है वो सोलह सौ सत्ताईस से सोलह सौ पचास तक रहा और जहांगीर का कार्यकाल जो है वो सोलह सौ पचास से सत्रह सौ सात के बीच रहा था। नेक्स्ट थर्टी सिक्स में दिया कि तीर्थ यात्रा कर को किस मुगल शासक ने समाप्त किया था, यानी वो तीर्थ यात्रा यात्रा जो है उसको कौन सा मुगल शासक ने समाप्त कर दिया था? तो दोस्तों अकबर के द्वारा जो है और तीर्थ या, तीर्थ कर यात्रा को जो है वो समाप्त किया गया था, यानी ऑप्शन डी राइट आंसर अकबर। दोस्तों ये जो तीर्थ कर यात्रा है वो इसको कब समाप्त किया? तो पंद्रह सौ तिरसठ ईस्वी में समाप्त किया गया। कब? तो पंद्रह सौ तिरसठ में किसने किया? तो अकबर ने। एवं जजिया कर को जो है वो पंद्रह सौ चौंसठ ईस्वी में दोस्तों अकबर के द्वारा ही समाप्त किया गया था। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि जजिया कर को किसने समाप्त किया? तो अकबर कब किए थे? तो पंद्रह सौ चौंसठ ईस्वी में। नेक्स्ट थर्टी सेवन में दिया गया कि बुलंद दरवाजा का निर्माण किस मुगल शासक ने किया था? यानी वो ये बुलंद दरवाजा है, इसकी निर्माण जो है वो कौन सा शासक ने करवाया था? तो बुलंद दरवाजा का जो निर्माण है वो अकबर के द्वारा कराया गया, यानी ऑप्शन बी राइट आंसर होगा अकबर। दोस्तों इस दरवाजे का जो निर्माण है वो अकबर के द्वारा किया गया था। कब किया गया था? तो सोलह सौ दो ईस्वी में इसका निर्माण किया गया था। कहाँ पर यह स्थित है फ्रेंड? तो फतेहपुर सीकरी के निकट में स्थित है, ठीक है, फतेहपुर सीकरी में। यहाँ सबसे बड़ा दरवाजा जो फ्रेंड वो कौन सा था? तो सबसे बड़ा जो दरवाजा जो फ्रेंड उसे भ्यता के द्वारा नाम भी से जाना जाता है। क्या उसे कौन से नाम से जाना, जाना जाता है? तो भ्यता के नाम से, ठीक है। नेक्स्ट थर्टी एट में दिया गया कि चांदनी चौक का डिजाइन किस मु-, किस मुगल महिला ने तैयार किया था? यानी वो ये चांदनी चौक का जो डिजाइन है वो किसने तैयार किया? तो जहाँ आरा, ठीक है। यह जहाँ आरा जो फ्रेंड वो शाहजहाँ की बेटी थी, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ मैं आपको की पॉइंट बताया कि यह दिल्ली में है। यह कहाँ पे स्थित है फ्रेंड्स? तो ये दिल्ली में स्थित है। इसकी डिजाइन जो दोस्तों जहाँ आरा ने किया था, ठीक है, शाहजहाँ की बेटी जो है वो जहाँ आरा के द्वारा तैयार किया गया था। नेक्स्ट क्या बोल रहा है कि विश्व का प्रथम लोकतांत्रिक व्यवस्था किस महाजन पद में मिलती है? तो दोस्तों विश्व की प्रथम जो लोकतांत्रिक व्यवस्था है वो वज्जी में मिलती है, ठीक है। तो वज्जी नहीं दोस्तों तिलछुई में, ठीक है, ऑप्शन बी राइट आंसर तिलछुई। नेक्स्ट फोर्टी में देखिए कि बुद्ध की मानवाकार मूर्ति पहली बार किस कला में बनाई गई थी? तो दोस्तों पहली बार जो इसकी मूर्ति है वो कहाँ पे बनाई गई थी? तो गंधार कला, यानी ऑप्शन सी राइट नहीं होगा, गंधार कला।
और इस कला का जो ज़्यादा विस्तार हुआ फ्रेंड वो कहाँ पर हुआ, तो इसका जो सबसे ज़्यादा विस्तार है वो भारत के पश्चिमोत्तर भागों में हुआ। तो दोस्तों आज की स्टूडेंट बस इतना ही। और दोस्तों यदि आप क्लास ट्वेल्व का फाइनल बोर्ड एग्जाम में अच्छे नंबर लाना चाहते हैं तो ज़्यादा कुछ भी नहीं करना है। करना क्या कि फ्रेंड कि आपका क्लास ट्वेल्व का जो बोर्ड एग्जाम होगा वो आपका मार्च महीने में होगा, ठीक है, और ज़्यादा टाइम आपके पास नहीं है। और दोस्तों मैंने दोस्तों जो पिछले बार जो जैक के द्वारा मॉडल सेट आया उसका कंप्लीट सॉल्यूशन यहाँ पे करवा दिया गया, ठीक है। और इस वर्ष जो मॉडल सेट आया था उसका भी कंप्लीट सॉल्यूशन करवा दिया गया, ठीक है। और चैप्टर बाय चैप्टर दोस्तों ये इस चैनल में बहुत ही बेहतरीन तरीके से तैयारी करवाया जा रहा है। तो यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले। और दोस्तों इस मॉडल सेट वाला जो क्वेश्चन है उसको आप इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में जाकर के वहाँ से एक बार जरूर देख लीजिए। दोस्तों उसको देख लेते तो आपको बहुत ही ज़्यादा वहाँ पर नॉलेज प्राप्त होने वाला है, क्योंकि दोस्तों आप जितना ज़्यादा क्वेश्चन पढ़ेंगे उससे दोस्तों आपका नॉलेज उतना ही अधिक बढ़ेगा, ठीक है।